हेलो एब्रीवन कैसे हैं आप लोग आई हो बहुत अच्छे होंगे मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागरत हैं मैं हूँ ना और अब तो खुश होंगे आप सब मैं भी बहुत ज़्यादा खुश होंगे कि दीरे-दीरे करके दीरे-दीरे चीज़ें नॉर्मल हो रहे हैं केस दुकाने खुलने लगी हैं तो भालतू तो मैं भी नी चारती हों बिना आदत हो गई अब उस चीज़ की क्योंकि दुकाने खुलने से कुछ नी होगा जब तक वह कम होना शुरू नी होगे तब तक हमें ऐसे ही मेंटिन करके रखना पड़ेगा जैसे आज तक हम लोग कर र ब्लॉगी नी कि उसके लिए सौरी आप लोगों से मैं सौरी बोल रही हूं क्योंकि होता है ना कुछ ठोड़ी सी ससाथ थोड़ा सारेश करने को मन होता है कि मैं यार थोड़ी सी रेस्ट करते हूं उसके बाद वीडियो घरा शूट करेंगे तो वही बीच में मैंने तो आप लोग भी पी लेजिए जयादर दिखाऊंगों तो तो पी लेजें और आज मैं आप लोगों के साथ अपना टीनर रूटीन शेयर करोंगी डीनर मैं बनाने जारी हूं दाल चावल और करेले की सब्सक्राइब करेले की सबची तो मतलब सब बनाते हूं सब को अपना अपना तरीका होता है मैं गाउं में जैसे बनाते हैं बिहारी स्टाइल में सेम वैसा ही बनाऊँगी मैं तो मैं आप लोगों के साइच्छेर करूंगी आप लोगों को पसंदा है को सब्सक्राया बहुत देर में पहले चाय पी लेते हूं और आरुश अभी सो रखा है तो मैं बना लेती हूं उखने आला है वह थोड़ी दिर में तो मैं पी लेते हूं चाहेँ उसके बाद महीं तो मैं पी लेती हूं अपको मैं किचन में क्याता तो किशे कंप करेले को कीन ऐस ने खरेडर सब्सक्राइब स सब्सक्राइब और अब इसमें करेळा डालों गया जब तक रहाए करना जब तक करेला इंतम राण ना हो जाए तो जब तक करेले में फ्राय हो रहे है तब तक मैं मसाला ते यहार कर लेती हूं मितालनी मैं आपको बताती हूं कि क्या marks चाहिए है तो fifa लेसं और अगरा आपके पौरीं मेने पूरी होती है पूरा लेगिया है मैंने तो इतना लेसं धनिया पावडर्र अगर आपके पास ढूर और अगर आपके पावडर्र कालि मच, जीरा , छोड़ा सा लेना है, छोड़ा सा जीरा और लेना है में काला सर्तो ये जरूर लेना है ज्यादा नेशा रोड़ा, और काली सुरटी, चाने बिखुकी औरया कर दोड़ा, इत्नामसाला ऑटाूड़ा नतों तो अचेल सुवेह दोत्जा को तुर अद्रण को तो शुष पर है। уже और इसे लेक लोट़ा कज़ना शुखम, making it a stir तो यह देखिए करेवा एकड़ा लाल हो चुका है अब मैं इसे निकाल लेती हूँ यह देखिए एकड़ा हो चुका है अब क्या करेंगे इस तेल मी मी सरसो का तड़का डालेंगे बड़ा सा डालेंगे सर्पो का तड़का लगाएंगे और ये जमने त्याज कटकर के रखाया और छोटे छोटे जेल्स तुग्ड़ों में ही त्याज को काटें कर तक ये विए हम नमक खाल्दी दोन्हों डाल दोगेगे इसमें त्याज को लाल होने तक भूल देंगे लेते हैं पारवा ने कहीं रफकर लेतेे आमी नहीं सो विखके एसे चाएप मैं पिस होने कि तो यह देखिए प्याज इत्तम रेड हो चुका है तो मैंने मसाला पीस के रखा हुआ है यह आड़ कर दो देखिए तो जालब गारत है तो इसमें पानी भी आड़ करेंगे तो आड़ करना को रेगा पानी कि वैसे करेले में तो मिर्च यूज नहीं करते हैं मैं मिर्च यूज नहीं करती लेकिन थोड़ा सा कलर अच्छा आज इसके लिए मैं यूज करूंगी कश्मीरी लाल मिर्च बाउडर अच्छा आता है इससे वाकि तीखा विका कुछ नहीं होता तो मैं यह एड़ करूंगे इसे कलर बहुत अच्छा हो जाता है तो हम मसाले को एकदम मसाले को भी रेड करके ही भूझेंगे अच्छी तरीके से अच्छी पानी थोड़ा सा जादा होगी तो जार पभूने के चक्कर में जार में ने इसलिए दूलिया कि उसी में मैं आमी को भी पीस लोगी जादी चल्दी असाले को भूझ लेते हैं और आमी को हम डालेंगे सबसे लास्त में क्योंकि अगर खट्टा डाल देंगे मैं करेल करेल को पकाने के बाद उसनिया में डालेंगे तो यह करेला पके गाने इसलिए आप लोग भी अगर बनाएंगे तो खट्टा जो भी डालना चीव बाट में डालेगा एक को हम भूझ जेते हैं करेली बहुत हो रही हैं तो यह देखे मां जो मसाल तेल है में से अलग हो चु अधो मुझे लिए उसके बाद पानी डालें देखर हैं तो पीछे पक रहा है थोड़ा सा कम कर लेए तो पहुंद देखर थोड़ा सा बूलती उसके बाद इसमें पानी आड़ करेंगे अब मैं इसमें आड़ करें हूं पानी इतना एड़ करना है पानी ताकि अभी करेला इसके अंदर पकेगा मसाली के अंदर तब ही करेले के अदर उसका डीस जाएगा होएं इतना पारी अधा करने हुआता है सब्सक्राइब लाइक के शिरूफ जाद मेहने करेणी में तो इसे क्या करना है अब ठाउन से पकने के ठिकना चूड़ियाक डालेना है और जब भी पारीजिए आमी póइं के अटे यूदा है हिए तो छोड़ दे इसको तो यह देखिए इसका यह गाड़ा हो चुका है तो इसमें मैं आप डाल भी हो खटाई और इसका फ्लेम पेज करके मैं इसे अच्छी तरीके से अब सुखा लोगी तो खा के अच्छी तरीके से बोनूंगे तो जब यह रेडी हो जाएगा तब मैं दिखाऊँगे आप लोगों को करेली के सबजी और मिर्च फ्राइ किया हुआ और दाल तो आप लोग में डीनर कर लेती हूं तो गुट बार्निंग सबको और हो गई है सुबा तो सुबा उठके मैं में थोड़ा बहुत काम किया और इसके बाद में प्रेफ़स में देखे मैं क्या लेके बैठी हूं यह तो आपको मैंने दाल चाल बनाया था उसे मैंने फ्राइ किया है और साथ में लिया है फ्राइ मिर्च तो तो मैं प्रेफस्ट करती हूं और मैंने सूचा मैं वीडियो का एंड मी कर दूँ क्योंकि कल राज से ही मैंने शुरू किया हुगे था तो यह मुझे अब सूच अफ्सूस लग रहा है इस चीज का कि मतलब तो मम्मी ना मना करती थी कि यह सम्त बनबा फिर और खराब हो जाएगा कभी ऐसा होगा नहीं बनबा पाओगी तो क्या करोगी तो हम दोस्दे थे ऐसा कभी ठीन थोड़ी आएगा कि जब ऐसा होगे हम थ्रिडिंगी नहीं बहुत बुरी हालते हैं, इसे फीस इतना खराब लगता है, तो इसलिए आज मुझे लगता है कि नहीं बनुजा भूराइज नहीं बनुदे तो कमसे कम जो अपना जो अपना जो भगवान जी ने दिया था जैसे बना के दिया था, तो उसे हमने खराब कर लिया खुदी та तो देखते हैं क्या होता है, फुद को भी थोड़ा सब अजीब लगता है, मुझे तो बहुत अजीब लगता है, क्योंकि मेरी थोड़ा सब अजीब लगता है, क्योंकि मेरी थोड़ा सब अजीब लगता है, क्योंकि मेरी थोड़ा सब अजीब लगता है, क्योंकि मेरी थोड